आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सिर्फ पाँच मिनट में बनने वाले इंस्टेंट नाश्ते की रेसिपी, जिसे हम एक कप सूजी से बनाएँगे। बहुत ही झटपट बन जाता है, आप एक बार बनाकर ट्राई देख करिएगा और इसका टेस्ट भी जो है बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो देखिए, मैंने एक मिक्सी का जार लिया और इसमें एक कप सूजी डाली, दो कप पानी डाला और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। आप बारीक या मोटी कोई भी सूजी ले सकते हैं, क्योंकि हम इसे ग्राइंड करेंगे तो वो अपने आप बारीक हो जाती है। अब मैंने यहाँ पर थोड़ी सब्जियाँ कट करके रख ली थी, तो आधी शिमला मिर्ची जिसे मैंने बारीक कट कर लिया, आधा टमाटर लिया जिसे बारीक कट किया है और इसके बीज भी निकाल दिए हैं। इसके बाद एक मीडियम साइज़ की गाजर थी जिसे कद्दूकस कर लिया है छील कर, और इसके बाद तीन हरी मिर्ची ली हैं जिन्हें मैंने अच्छे से बारीक कट कर लिया है। सारी जो सब्जियां हैं इन्हें आप बारीक कट करके ले सकते हैं। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पत्ता गोभी लिया था जिसे मैंने लंबाई में और पतला पतला कट किया है। और साथ ही दो मीडियम साइज़ की गाजर थी, छोटी छोटी, सॉरी गाजर नहीं, ये प्याज, तो दो छोटी छोटी प्याज थी, इसको मैंने बारीक कट कर लिया। और ये सारे जो सब्जियां हैं वेजिटेबल्स, इन्हें हम इसी घोल में ऐड कर देंगे। और इसके बाद ऐड करेंगे इसमें थोड़ा सा दो चुटकी हल्दी पाउडर, तीखी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और हरा धनिया ऐड करेंगे फ्रेश बारीक कटा हुआ। तो ये मसाले इसमें ज़्यादा नहीं डालते हैं, बहुत कम मसाले डलते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और इसमें ऑयल का भी यूज़ नहीं होगा। बहुत ही दो दो बूंद ऑयल लगाएंगे ताकि हमारा ये जो nashta है अच्छे से सिक जाए, बस इसके लिए, बाकी कुछ भी ज़्यादा मेहनत नहीं है। अभी जो मसाले डाले हैं और धनिया पत्ती डाली है, इनको अच्छे से मिक्स कर देते हैं सारी सब्जियों के साथ में। और ये जो घोल आप देख रहे हैं ये भी पतला ही रखना है, इसको बिल्कुल भी थिक नहीं बनाना है। अब इसे ढककर साइड में रख देते हैं और तब तक एक तड़का प्रिपेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक तड़का पैन ले लिया और इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून ऑयल। इसके बाद ऐड करेंगे इसमें एक छोटी चम्मच जीरा और एक छोटी चम्मच राई के दाने और इन्हें अच्छे से चटकने देते हैं। फिर अगर आपको लगे कि जो ऑयल है बहुत ज़्यादा गर्म हो गया तो गैस को बंद कर देते हैं। और इसके बाद ही इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटी चम्मच सफ़ेद तिल और उससे पहले ऐड कर रही हूँ मैं इसमें करी पत्ता। तो पाँच से छः करी पत्ता लिए थे जिन्हें मैंने तोड़कर डाला है और एक छोटी चम्मच या आधी छोटी चम्मच सफ़ेद तिल डालने हैं। अच्छे से जब तिल और राई चटकने लग जाए तो तड़का एकदम बनकर तैयार हो गया। बस इसमें एक चीज़ और ऐड करनी है जो कि है चिली फ्लेक्स। तो चिली फ्लेक्स से क्या है, लुक बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिएगा या फिर चिली फ्लेक्स थोड़े ज़्यादा डाल दीजिए, जो भी आपको पसंद हो। तो ये तड़का जो है इसे हम ऐड कर देंगे इस घोल में, क्योंकि ये तड़के से इसका टेस्ट जो है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ज़रूर से आप तड़का ऐड कीजिएगा और तड़के को पूरे बैटर के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसको देख सकते हैं बैटर कितना पतला है, एकदम पानी जैसा बैटर भी नहीं बनाना है लेकिन बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है।
अब देख लिया है मैंने एक नॉन स्टिक पैन और इसमें डाल दिया है थोड़ा सा ऑयल। आप देख सकते हैं सिर्फ दो तीन बूंद ऑयल डालना है और इसे पैन में अच्छे से फैला लेंगे। इसके बाद एक चम्मच ले लेंगे थोड़ी सी बड़ी और चम्मच को अच्छे से घोल से भरकर इस तवे पर डाल देना है। कुछ इस तरह से इसको फैलाना है, मोटा मोटा नहीं, पतला पतला फैलाइएगा ताकि आराम से ये सिक जाएगा जल्दी और खाने में तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आप देख रहे हैं ना मैं इसको किस तरह से फैला रही हूँ, चारों तरफ अच्छे से फैला देना है। जितना ही बड़ा आपका पैन है उतने बड़े बना लीजिए या छोटे बना लीजिए। और जब ये अच्छे से एक तरफ से सिक जाता है ना तो पैन को छोड़ने लगता है। लेकिन अभी ये पूरा ऊपर से ड्राई नहीं हुआ है। जब ये पूरा ड्राई हो जाएगा तब इसको हम पलटेंगे। तो देखिए अभी ये पूरा ड्राई हो चुका है ऊपर से, तो अब इसे आराम से पलट देना है कुछ इस तरह से। और अब आपको ऑयल लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। दूसरी साइड इसे फिर से अच्छे से सेक लेते हैं। इसी तरह इसको पलटते हुए एक या दो बार ही पलट कर सेकना है दोनों तरफ अच्छे से, और फिर इसे हम निकाल कर सर्व करेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको दोनों तरफ अच्छे से सेक लिया। कलर भी बहुत अच्छा आया है और दिखने में भी ये काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है कि मतलब देखने वाला भी पूछे कि भाई ये क्या बनाया है। और ये देखिए इसी तरह से मैंने और भी nashta बनाकर तैयार कर लिया। सिर्फ इसको सेकने में दो से तीन मिनट का समय लगता है, ज़्यादा समय नहीं लगता। खाने में ये सॉफ्ट लगते हैं, मतलब बनने में ये सॉफ्ट होते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो ये देखिए मैंने कुछ पीसेस बनाकर तैयार कर लिए। इसी तरह से आप इन्हें बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो एक ही पर्सन के लिए दो या तीन चीले काफ़ी होते हैं। और इसे मैं सर्व कर रही हूँ हरी चटनी और टमाटो केचप के साथ। आपको मैं ये पास से भी दिखा रही हूँ, तो आप इनका कलर देखिए और ये इनका जो लुक है वो देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। गोभी के बहुत ही अच्छे से इसमें जो लच्छे हैं वो निकल कर आए हैं और टमाटो केचप और हरी चटनी के साथ ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो अगर आप यहाँ तक आ ही गए हैं और आपने video को देख लिया है तो कैसी लगी video मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। पसंद आई हो तो प्लीज़ इस video को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। इनका जो टेक्सचर है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है, तो इनको बनाइएगा ज़रूर। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए बाय बाय।